Hello friends, I am Jagdish Jha. आज हम जिस शेयर डिस्कस करने वाले हैं वो शेयर आपको ज़रूर आपको परेशान कर रहा होगा। आप उसको पोर्टफोलियो देख के ज़रूर जो है आपको गुस्सा दिलाता होगा स्टॉक, और आप होपफुल भी होंगे कि वो शेयर्स ऊपर आ जाएगा। तो आज जिस शेयर्स की बात कर रहे हैं वो है LIC share. तो आज हमें जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने फ़ोन भी किया और उन्होंने जो है कंसर्न भी जताया कि सर ये शेयर में क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका मैसेज है, यहाँ पे आप देखिए, about LIC sir, about LIC, it's falling with lower lows lower highs. ये कंसर्न है, ये कंसर्न आज का नहीं है, पहले से भी उन्होंने जो है कंसर्न दिखाया है। उन्होंने दिखाया था what about LIC, I got two lots but I haven't sold yet, I think it's potential to reach up to four K. ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि आपके दिमाग पे भी चल रहा होगा कि ये हमारे पास LIC shares है और LIC का शेयर्स जो है क्या वो शेयर्स जो है ऊपर आएगा? जैसे मूवी में था ना, क्या हमारे कर्ण अर्जुन वापस आएंगे? तो आएंगे। ठीक है, तो इसको हम डिकोड करेंगे कि क्या ये शेयर अपने इशू प्राइस जो 949 था वहाँ तक आने की उसकी कैपेसिटी है क्या, किस तरह से एज ए ट्रेडर इन्वेस्टर आपको देखना चाहिए, कौन-कौन से ऐसे टेक्निकल लेवल हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं, जो आपको हेल्प कर सकता है, चाहे आप ट्रेड कर रहे हैं इन्वेस्ट कर रहे हैं। क्या आप यहाँ पे, यहाँ पे लेने का मन करता है? तो हम बोलते हैं Stock Market में बोलते हैं do not catch the falling knife. गिरते हुए, गिरते हुए चाकू को आप पकड़ेंगे तो that is injurious to your wealth. ठीक है, तो गिरते हुए जो है स्टॉक को आप लेंगे तो आपको आपका वेल्थ जा सकता है। तो ये स्टॉक जो है जिस प्राइस पे आया था उस प्राइस से अभी तक आप देख सकते हैं कि जिस प्राइस पे कंपनी ने इशू किया था उस प्राइस से अभी तक वो शेयर्स नहीं आ पाया है। तो ये स्टॉक में ऐसा क्या हो गया, क्यों ऐसा हुआ है, तो इस पर हम थोड़ा डिकोड करेंगे। तो देखिए स्टॉक 949 पर आके स्टॉक जो है आपको 875 के प्राइस पे वो लिस्ट हो गया। यदि आप उस दिन भी बेच दिए होते तो 7% का लॉस होता है। तो ये हम सिखाते भी हैं क्लास में कि किस तरह से जो है आपको आईपीओ में ट्रिक्स एंड टेक्निक अपनाना चाहिए, कब लगाना चाहिए कब नहीं लगाना चाहिए, और यदि आपने लगा भी दिया तो कब निकलना है। यदि आप नहीं निकलते हैं तो that is that मतलब कि वो आपका रिस्क जो है आप किस तरह से रिस्क लेना चाहते हैं, अप टू you. लेकिन निकलना हमेशा एडवाइजर होता है। यदि कोई कंपनी का प्राइस कितना भी अच्छा क्यों ना हो और यदि वो कंपनी अपने इशू प्राइस से क्लोज करता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, चाहे तो उसका टाइमिंग गलत है या महंगे प्राइस पर लिस्ट किया है, मार्केट का सेंटीमेंट अच्छा नहीं है। तो ऐसा ही था इस जब इस, जब आप आई I P O आया था तो टाइमिंग सही नहीं था, मार्केट की सिचुएशन जो थी मतलब इन्फ्लेशन था, वर्ल्ड वार चल रहा है, बहुत सारे ऐसे थे जिसमें मार्केट में जो है सेंटीमेंट निगेटिव था उस समय पे, और कंपनी का इशू साइज़ बहुत ही बड़ा था। आप देख रहे हैं कि 20,000 करोड़ जो है बहुत बड़ा आईपीओ साइज़ था, तो वो लेवल पे वो सस्टेन नहीं कर पाया और गिर गया शेयर्स।
तो आज के डेट में प्रॉफिट बुकिंग उसको जो है सेवन परसेंट से बढ़ के आज का थर्टी थ्री परसेंट। जैसे मान लो कभी आपको घाव हो जाता है तो घाव को छोड़ देते हैं तो धीरे धीरे वो घाव बढ़ते रहता है, तो उसको डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये शेयर जो है आपको कहीं ना कहीं पैनिक कर रहा होगा। कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छी है, नो डाउट। कंपनी आप देखेंगे तो सेक्टर में सेक्टर लीडर है, ठीक है। कंपनी के फंडामेंटल्स अभी भी इम्प्रूव हो रहे हैं, लेकिन यदि आप बोलते हैं भाव भगवान छे, प्राइस इज़ गॉड, यदि आप प्राइस को देखेंगे तो इसका मतलब कुछ ना कुछ ऐसी बातें हैं जो इन्वेस्टर्स पे फ्रेश पैसा नहीं लगाना चाह रहा है अभी। तो ये जो है आपको देखना पड़ेगा। तो जिस अब मैं प्राइस क्यों बोल रहा हूँ कि आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। आप देखो कि एक कंपनी है जिसका नाम है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन। वो कंपनी आपको नाम सुना होगा इंडियन रेलवे का है, अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल भी अच्छे हैं, लेकिन ये जिस प्राइस पे इशू हुआ था उसके नीचे लिस्ट हुआ और क्लोज भी कर दिया उसके नीचे, और वो चार परसेंट का लॉस था वो बढ़ के अभी अठारह परसेंट है। सिर्फ आपको लगता होगा बस तो पंद्रह परसेंट का ही लॉस नीचे है, ज़्यादा हुआ है, ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा फॉल नहीं हुआ, लेकिन ये जो टाइम लगा रहा है, टाइम 2021 से जनवरी टू थाउजेंड जनवरी 2021 से लेके अभी तक जो आप देखेंगे सितंबर 2022, डेढ़ साल हो गया ये शेयर उसके ऊपर नहीं जा रहा है। इसका मतलब प्राइस रिस्पेक्ट कर रहा है। ये ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ जो है वो लक्ष्मण रेखा है, बस वन पॉइंट वन फाइव का डिस्टेंस है, लेकिन क्रॉस नहीं कर रहा है। उसी प्रकार ये आईपीओ जो है, ये जो कंपनी का शेयर है, वो यदि फंडा में अच्छे भी हैं, मार्केट रिकवरी ऊपर भी आएगा, लेकिन इसको इस लेवल पर क्रॉस करने में, अभी जो प्राइस चल रहा है इस लेवल क्रॉस करने में उसको लग सकता है, उसको छः महीना भी लग सकता है, एक साल भी लग सकता है, दो साल भी लग सकता है, तीन साल भी लग सकता है, नो डाउट। तो टाइम, क्या आप उस शेयर में टाइम देना चाहते हैं? आप, आपका जजमेंट है आपको क्या करना है। लेकिन मेरे हिसाब से इतने, मेरे हिसाब से यदि आप देखो तो बहुत सारे शेयर जो बहुत अच्छे अच्छे फंडामेंटल्स हैं, बहुत आपको डीप पे मिल रहा है। जैसे आप देखेंगे तो आ, आप जैसे मान लो देखो डी मार्ट शेयर है, डी मार्ट शेयर भी छः हज़ार का शेयर आपको वो अपने हाई से आपको काफ़ी जो है दो हज़ार के नीचे मिल रहा है, मतलब कि छः हज़ार का शेयर जो है चार हज़ार दो सौ के पास मिल रहा है। इसके बाद आप जैसे माइंड ट्री, तो अभी ये मैं बताने का पर्पस ये है कि आप यदि किसी स्टॉक में फंस गए हैं तो आप ये मत सोचिए कि मैं इस पैसे, इस स्टॉक से पैसा रिकवर करके ही छोड़ूंगा, ठीक है। आप इस पैसे को किसी अच्छे शेयर्स में भी आप रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे शेयर्स जैसे अभी हमने बताया माइंडट्री बताया, डी मार्ट बताया, ऐसे डिवीज़ लैब है, तो फार्मा का शेयर अभी नहीं चले, लेकिन स्टॉक का पोटेंशियल है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो मेरा कहने का इंटेंशन है कि आप, आपके पास ऑप्शन है, आप चाहे तो थोड़ा लॉस बुक करके अच्छे शेयर्स में शिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें टाइम जो लग जाएगा ना, टाइम इज़ इम्पॉर्टेंट, कैपिटल तो जा ही रहा है, टाइम भी इम्पॉर्टेंट है। तो तो अभी आता है कि LIC shares में क्या करना चाहिए। तो LIC shares में आप देखो कि ऑलमोस्ट यदि हमने जिस तरह से एनालिसिस किया है तो हमें देखा जा रहा है कि इस शेयर्स में ऑलमोस्ट दो लाख करोड़ का जो है इन्वेस्टर का लॉस हो चुका है अभी तक। यदि आप देखेंगे तो ये जो शेयर्स है कम से कम छः लाख करोड़ के आसपास लिस्ट हुआ था, अभी चार लाख के आसपास आ गया है वो। तो दो लाख करोड़ का जो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है आपको इन्वेस्टर का पैसा लॉस चला गया है, ठीक है। और अपने हाई से अभी तक देखा जाए तो LIC share जो अपने हाई से जो है ये शेयर्स आपको दिख रहा है, सब दिखा था आपको। ये शेयर अपने हाई से स्टॉक गिर के थर्टी वन परसेंट के लो पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो थर्टी वन परसेंट का, थर्टी टू परसेंट का दिखा रहा है आसपास। तो इस, इस शेयर्स में जो है यदि आप प्राइस भी एनालिसिस करेंगे तो आपको दिखेगा कि ये स्टॉक जो है अपने जो नियर टर्म जो सपोर्ट था उसके भी नीचे चला गया, जो लो बनाया था कुछ महीने पहले लो बनाया था उसके भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो ये स्टॉक मुझे लगता है कि टेक्निकली ये शेयर जो है मैं कुछ लेवल लेके निकाल के लेके आया हूँ, तो ये शेयर लेवल लगता है मुझे ये स्टॉक जो है अभी जो क्लोजिंग हुई है इसकी सिक्स ट्वेंटी नाइन पे, तो मुझे लगता है कि ये शेयर जो है यहाँ से फर्दर फॉल कर सकता है और ये share six hundred and five eighty five, ये दो क्रूशल सपोर्ट रहेंगे स्टॉक के। तो जो प्राइस एक्शन है मुझे लगता है कि ये यहाँ तक गिर सकता है। तो यदि आपको रखना ही है तो फाइव एटी फाइव को क्लोजिंग बेसिस पे एज सपोर्ट फॉलो कीजिए, जब तक इसके ऊपर क्लोज करता है तब तक आप रुक सकते हैं। इसके नीचे आएगा तो फिर फर्दर और करेक्शन आ सकता है। यदि आप चाह रहे हैं कि नहीं ये यूटर्न लेगा, मैं इसको होल्ड करूँगा, किसी स्पाइक निकालूंगा, तो भी कर सकते हैं। तो इसमें अभी सिक्स ट्वेंटी नाइन से यदि अपसाइड आती है तो अपसाइड कहाँ तक आ सकती है स्टॉक में? मुझे लगता है कि ये स्टॉक जो है आपको six sixty five, six seventy five and एक सेवन वन फाइव। अभी मैं एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड की बात नहीं करूँगी, यही लेवल नहीं क्रॉस करेगा तो नाइन हंड्रेड बताए कोई फ़ायदा नहीं है। तो टेक्निकली मुझे लगता है कि ये जो है ये लेवल इंपॉर्टेंट है जो हमने बताया है six sixty five, six seven five, seven five, seven one five तक भी आता है। आप इसमें से हाई में से निकल के किसी अच्छे शेयर में शिफ्ट कर जाइए। अब इसका फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहा है। अभी क्या मार्केट को ये भी डर है कि जिस तरह से प्राइवेट प्लेयर पेनिट्रेट कर रहे हैं तो हो सकता है कि लीडरशिप पोजीशन जो है थोड़ा सा वो जो ग्रोथ देखा जा रहा था वो ग्रोथ अभी आपको उतना ग्रोथ नहीं देखने को मिल सकता है। तो बेटर रहेगा यदि अच्छा होगा वो प्राइस फिर से इस प्राइस ऊपर आ जाएगा तो फिर से आप ले लीजिएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जो है आप इसमें रोटेट कर सकते हैं, अच्छे शेयर में शिफ्ट कर सकते हैं। और यदि आप रुकना चाहते हैं तो 585 का जो है सपोर्ट फॉलो कीजिए, वहाँ से रिबाउंड आता है तो किसी स्पाइक पे निकलिए आप। और यदि लकली नाइन हंड्रेड के आसपास आता है तो बेटर रहेगा कि आप निकल के किसी और अच्छे शेयर में शिफ्ट कर जाइए। चलिए, तो ये हमारा एक क्विक एनालिसिस था, तो मुझे लगा कि ये एनालिसिस आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। यदि आप भी किसी स्टॉक में फंस गए हैं तो ज़रूर कमेंट करिए। यदि आप इस वीडियो को देखना चाह रहे थे, वेट कर रहे थे, आपको मिला एनालिसिस तो कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए। और यदि आप फर्दर एनालिसिस आप चाहते हैं, अपडेट चाहते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Jagdish Stock Market Classes करके है, उसका लिंक आपको यूट्यूब को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको सीखना है, आपको किसी तरह सपोर्ट गाइडेंस है तो आप हमें व्हाट्सएप पर पिंग कर सकते हैं। चलिए, हैप्पी ट्रेडिंग, हैप्पी इन्वेस्टिंग, बने रहिए।